बारिश के मौसम में पकौड़े खाने सभी को पसंद होते हैं। Hello everyone, this is Archana and once again welcome back to our YouTube channel Archana's kreative point. तो आज मैं आपके साथ पकौड़े की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आज हम बनाएंगे pyazke pakode. बहुत ही ईजी और सिंपल सा मेथड है। I hope कि आपको आज की ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो ज़्यादा बात ना करते हुए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। pyazke pakode बनाने के लिए मैंने यहाँ चार मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और इसे लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है। और अब हम इन्हें हाथों से अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि सारा प्याज अच्छी तरह से खुल जाए। एक बार मिक्स करने के बाद अब हम इसमें सबसे पहले ऐड कर देंगे नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और नमक डालने के बाद एक बार हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे ताकि नमक अपना पानी छोड़ देगा, ताकि पानी हमें कम डालना पड़ेगा पकौड़े में। और नमक ऐड करने के बाद अब हम इसमें बाकी की चीज़ें डालते हैं। तो यहाँ मैं सबसे पहले ऐड कर रही हूँ हरी मिर्च। तो इसे मैंने बिल्कुल चिली कटर से बारीक काट लिया है और इसे डाल देंगे। तो दो तीन हरी मिर्च मैंने यहाँ काट लिया था और हरी मिर्च डालने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद अगेन हम इन सब चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे बेसन। तो यहाँ मैं दो चम्मच के करीब बेसन ऐड करूँगी। बेसन बहुत ज़्यादा नहीं डालना है प्याज में। और बेसन के साथ ही अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा चावल का आटा। तो चावल का आटा मैंने एक चम्मच के करीब लिया है। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ता। हरा धनिया पत्ता ऐड कर देंगे इसमें। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा अजवाइन। और बस हाथों से हम इन सब चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पानी अभी ऐड नहीं करेंगे, ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें हल्का सा पानी लास्ट में ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इन्हें एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे यहाँ पे और पानी डालने के बाद एक बार हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और बस पकौड़े का बैटर बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे फटाफट से फ्राई कर लेते हैं। गैस ऑन करके मैंने तेल पहले ही रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल हमारा ऑलमोस्ट गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा हाथों से ही पकौड़े डाल देंगे। एक बार कढ़ाई में जितने पकौड़े आएंगे उतने पकौड़े हम इसमें डाल देंगे फ्राई होने के लिए। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम ही रखा है। मीडियम फ्लेम पर ही हम पकौड़े को फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। और बस हल्का हल्का हिलाते हुए एक साइड से ब्राउन कर लेंगे। उसके बाद टर्न करके हम दूसरे साइड से भी हम इसे अच्छी तरह से कुरकुरे होने तक फ्राई कर लेंगे। एक साइड से ये ब्राउन हो चुका है तो हम इसे एक एक करके दूसरे टर्न कर देंगे और दूसरे साइड से भी हम इसे फ्राई कर लेंगे। पकौड़े फ्राई होकर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो एक एक करके हम इन्हें निकाल लेंगे एक अलग प्लेट में। तो यहाँ pakora बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो फटाफट से हम इसे सर्व कर लेते हैं। बारिश के मौसम में पकौड़े खाने सभी को पसंद होते हैं। प्याज के पकौड़े तो स्पेशली सभी को पसंद होते हैं। पेश है गर्मा गर्म प्याज के पकौड़े। इसे मैंने सॉस और हरी धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है। I hope कि आपको ये प्याज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए take care and bye bye.